नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका success manch पर। आप लोगों को लास्ट जो वीडियो हमने आपकी स्ट्रैटेजी के लिए बनाई थी, one subject at a time strategy, मतलब एक सब्जेक्ट एक समय में स्ट्रैटेजी, वो पसंद आई होगी। तो आज हम उसी श्रृंखला में दूसरी एक स्ट्रैटेजी लेकर आए हैं, क्योंकि अभी हमारे पास काफ़ी टाइम है जून तक का। तो जून तक के टाइम को यूटिलाइज़ करने के लिए हम आपके लिए एक और टाइम टेबल, एक और स्ट्रैटेजी लेकर आए हैं। मेरी तरह कुछ एस्पिरेंट्स होंगे जो हमारे ऐसे हैं जो एक सब्जेक्ट लगातार नहीं पढ़ पाते, मतलब पूरे दिन एक ही सब्जेक्ट पढ़ना थोड़ा सा बोरिंग हो जाता है, साइकोलॉजिकली भी ये बोरिंग होता है। तो एक ऐसी स्ट्रैटेजी जिसमें दो subjects at a time, two subjects at a time, इसको हमने नाम दिया है T S T strategy, two subjects at a time strategy. तो ये स्ट्रैटेजी यूज़ करेंगे आप तो आप दो सब्जेक्ट्स एक टाइम में डेली रूटीन में पढ़ेंगे। और ये दो दो सब्जेक्ट्स हैं, उनका जो नेचर ऑफ सब्जेक्ट है वो डिफरेंट है। तो देखते हैं कैसे डिफरेंट है, वो हम आगे आप वीडियो में देख सकते हैं। तो प्लीज़ फॉलो करिए ये स्ट्रैटेजी अगर आपको सीरियसली क्लियर करना है ये एग्ज़ाम। तो चलते हैं। ये हमने सिलेबस लास्ट, अगर आप वीडियो देखेंगे तो सिलेबस के बारे में बताया था कि क्या क्या सिलेबस है पेपर वन का, तो ये आप देख सकते हैं। और आपके पास ऑलरेडी ये होना चाहिए लिखा हुआ या प्रिंटेड फॉर्म में, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये हमने जो one subject at a time strategy बताई थी, you can note down from here. ये करंट अफेयर स्ट्रैटेजी है जो मैं लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुकी हूँ। तो लास्ट वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहाँ जाके इसको दोबारा से देख सकते हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए पहुँचते हैं हम हमारी आज की strategy, two subjects at a time strategy, T S T strategy. तो इसमें बीस जनवरी से पंद्रह फरवरी तक, कल से आप स्टार्ट करते हैं अगर अपनी journey towards P C S exam, तो बीस जनवरी से पंद्रह फरवरी तक हमने दो सब्जेक्ट्स लिए हैं। और दोनों आप देखेंगे हर जगह दोनों सब्जेक्ट्स का नेचर बहुत ही अलग है। जैसे मॉडर्न इंडिया एंड जियोग्राफी, तो मॉडर्न इंडिया एंड जियोग्राफी दोनों सब्जेक्ट्स, जैसे मॉडर्न इंडिया ह्यूमैनिटीज़ में आ जाता है और जियोग्राफी साइंटिफिक सब्जेक्ट है, आता ह्यूमैनिटी में है बट उसका नेचर जो है वो साइंटिफिक है थोड़ा सा। ये दोनों सब्जेक्ट्स एक साथ लिए हैं हमने बीस जनवरी से पंद्रह फरवरी तक। और जो ये आपके सोर्सेस हैं, यहाँ पे ड्यूरेशन गलती से, सॉरी वन सेकेंड, हाँ जी, ये ड्यूरेशन नहीं है, ये है आपका सोर्सेस। ओके, तो यहाँ पर आपको सोर्सेस बताए गए हैं कि क्या आपको पढ़ना है कौन से सब्जेक्ट्स में। तो मॉडर्न इंडिया में आपको, जैसा कि लास्ट लेक्चर में भी बताया था, या तो स्पेक्ट्रम पढ़िए या old N C E R T. Plus geography में एन सी ई आर टी बहुत ही अच्छी मानी जाती है, तो N C E R T six to twelfth तक की आप अगर कर लेते हैं, स्पेशली इलेवन ट्वेल्थ की ज्योग्राफी, वो बहुत ही डीपली उसमें समझाया गया है सारी चीज़ें, तो वो पढ़ लीजिए। तो ज्योग्राफी आपको कंप्लीट करनी है बीस से पंद्रह फरवरी। नेक्स्ट चलते हैं सोलह से बीस फरवरी आपको करना है प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन मॉडर्न इंडिया के और ज्योग्राफी के। तो ये घटना चक्र से आपको करना है। घटना चक्र में बहुत डिटेल्ड मोटी मोटी घटना चक्र है, बट आपको सिर्फ क्वेश्चन आंसर्स करने हैं। हाँ, अगर कोई ऐसा क्वेश्चन है जो आपने जब स्टडी किया मॉडर्न इंडिया और ज्योग्राफी, और उस टाइम पे अगर आपको चीज़ें समझ नहीं आई हैं और कुछ नया है आपको घटना चक्र में देखने को, तो आप वहाँ से रीड कर सकते हैं। प्लस कीप मेकिंग नोट्स, क्योंकि आपको आगे जब रिवाइज़ करना है तो नोट्स से, या आपके पास अगर बुक है तो उसमें हाईलाइट कर दीजिए जो आपको रिवाइज़ करना है। सारी बुक दोबारा रिवीजन के टाइम पे नहीं पढ़ी जा सकती। तो ये एक टिप है कि या तो आप नोट्स बनाइए, वेल एंड गुड, बहुत बेटर रहेगा। अगर नहीं तो आपके पास जो बुक है उसमें हाईलाइट ज़रूर कीजिए इंपॉर्टेंट चीज़ें, सारा ही हाईलाइट नहीं करना है, जो इम्पोर्टेंट है वही हाईलाइट करना है। नेक्स्ट चलते हैं हम इक्कीस फरवरी से दस मार्च तक दो और सब्जेक्ट्स लेकर आए हैं, एंशिएंट इंडिया और एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी। एनवायरनमेंट और एंशिएंट इंडिया, आप जान सकते हैं कि जो प्राचीन हिस्ट्री है, प्राचीन इतिहास है, और जो एनवायरनमेंट है, वो दोनों ही सब्जेक्ट का नेचर बहुत डिफरेंट है, इसीलिए ये दोनों सब्जेक्ट एक साथ कॉम्बाइन कॉम्बिनेशन में हम लेकर आए हैं। तो एंशिएंट इंडिया में तमिलनाडु की टेक्स्ट बुक कर लीजिए आप, या old N C E R T, इन दोनों में से एक आप चूज़ करिए और करिए। और हाँ, अगर आप कोई और बुक प्रेफर कर रहे हैं ऑलरेडी तो वही सेम बुक रखिए, बस एक बुक, एक बुक से ज़्यादा नहीं पढ़ना है। फिर एनवायरनमेंट में शंकर की जो पब्लिकेशन की आती है वो बुक बहुत ही बेस्ट है। नेक्स्ट चलते हैं ग्यारह से पंद्रह मार्च। अब यहाँ पर जैसे कि हमने मॉडर्न और ज्योग्राफी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस किए थे, यहाँ भी हमें एंशिएंट इंडिया और एनवायरनमेंट के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करने हैं फ्रॉम the घटना चक्र। तो पंद्रह मार्च तक आपके चार सब्जेक्ट्स अच्छे से फिनिश हो जाएंगे, बीस जनवरी से पंद्रह मार्च। और जो ये जो चार सब्जेक्ट्स हैं वो कोर सब्जेक्ट्स हैं, modern India, geography, ancient India और एनवायरनमेंट। चलते हैं नेक्स्ट।
हाँ जी, तो अब है सोलह मार्च। सोलह मार्च से लेकर दस अप्रैल तक आपको करनी है polity and art and culture. दोनों सब्जेक्ट्स का नेचर बहुत अलग है, आप देख सकते हैं। तो पॉलिटी लक्ष्मीकांत से करनी है, आपको सभी को पता है, Bible of N C E R T, sorry Bible of polity मानी जाती है Laxmikanth. And then art and culture आप कर सकते हैं किसी भी बुक से, या अगर आप प्रेफर कर करें तो इलेवेंथ क्लास के फाइन आर्ट्स की बुक आती है N C E R T की, तो वो आप रेफ़र कर सकते हैं। नेक्स्ट दस दस के बाद, दस अप्रैल के बाद ग्यारह अप्रैल से चौदह अप्रैल तक, तो यहाँ पे आपको प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन करने हैं पॉलिटी के। चार दिन आपको मिलेंगे, घटना चक्र से आपको इसको कंप्लीट करना है। फिर पंद्रह अप्रैल से बीस अप्रैल तक आपको रिवीजन करना है मॉडर्न इंडिया और एंशिएंट हिस्ट्री का, जो आप लास्ट मंथ्स में पढ़ चुके हैं उसको आपको यहाँ पे अब रिवाइज करना है, जैसा मैंने बताया नोट्स से या हाईलाइटेड इन बुक। नेक्स्ट चलते हैं अब इक्कीस फरवरी से पच्चीस मार्च तक। इक्कीस फरवरी से पच्चीस मार्च तक आपको रिवाइज करना है ज्योग्राफी एंड पॉलिटी। ज्योग्राफी और पॉलिटी को आपको अब आप पढ़ चुके हैं, इसको आपको रिवाइज करना है, नोट से करिए या हाईलाइटेड फ्रॉम बुक। अब छब्बीस अप्रैल से आठ मई तक आपको इकोनॉमिक्स पढ़नी है एंड साइंस एंड टेक्नोलॉजी पढ़नी है। तो इकोनॉमिक्स बहुत ज़्यादा डीपली नहीं पढ़ना है क्योंकि इकोनॉमिक्स से बहुत कम क्वेश्चंस आते हैं और जो आते हैं वो मेजरली current affairs से आते हैं। तो current affairs में आप सब कुछ अच्छे से ही पढ़िए। और एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उसमें प्लस यूपी आप अपनी तरफ से ऐड कर लीजिए। जो भी आप सब्जेक्ट्स पढ़ रहे हैं उसका यूपी पर्सपेक्टिव आपको उसी टाइम कंप्लीट करना है। अगर आप दूसरी कोई बुक रेफ़र कर रहे हैं यूपी स्पेशल के लिए तो वो रेफ़र करिए, अदरवाइज़ जो भी आप पढ़ रहे हैं उसमें जहाँ भी यूपी का कंसर्न आता है, यूपी का लाइन कोई भी आती है, तो वहाँ पे आप दूसरे हाइलाइटर से या अगर नोट्स बना रहे हैं तो उसको हाईलाइट ज़रूर कर लीजिए, ताकि जब आप रिवाइज़ करो तो यूपी का भी आपका साथ साथ में रिवाइज़ होता रहे। तो ये आपको एनवायरनमेंट अगर पढ़ना है तो बेसिक्स आप मृणाल के वीडियोस से कर सकते हैं और इकोनॉमिक्स सर्वे पढ़ सकते हैं। इकोनॉमिक्स सर्वे तब तक आ जाएगा इस डेट इन डेट्स में, क्योंकि फरवरी मार्च तक, तो आप इकोनॉमिक्स सर्वे कर सकते हैं। और अगर आप डीपली पढ़ेंगे और अगर मेंस के पर्सपेक्टिव से भी पढ़ रहे हैं आप, और पढ़ना भी चाहिए, इतना पॉजिटिविटी होनी चाहिए कि आपको मेंस देना है, तो इकोनॉमिक्स सर्वे अभी कंप्लीट कर लीजिए, नोट्स भी बना लीजिए या हाईलाइट करके रख लीजिए, ताकि आप रिवाइज़ करें तो बेटर रिवीजन हो जाए। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए एन सी ई आर टी की text book first sorry sixth से टेंथ तक की, सिक्स से टेंथ तक की साइंस की बुक्स आप पढ़ सकते हैं, प्लस current affair science में बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
फिर नौ से तेरह मई, नौ से तेरह मई रिवीजन करना है आपको इकोनॉमिक्स का एंड साइंस एंड टेक्नोलॉजी का। रिवीजन नहीं करना, सॉरी, प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन, बट प्रीवियस ईयर्स के जब आप क्वेश्चन कर रहे हैं that also include the revision part, क्योंकि आप पढ़ चुके हैं, कोर चीज़ें आप यहाँ पर पढ़ चुके हैं, तो यहाँ पे आप रिवीजन कर रहे हैं। तो घटना चक्र से आपको ये कंप्लीट करना है। Then soul चौदह मई से सोलह मई तक आपको फिर से रिवाइज करना है मॉडर्न एंड एंशिएंट हिस्ट्री। आप देख सकते हैं कि सेकंड टाइम आप इसका रिवीजन कर रहे हैं, तो कितना पक्का होता जाएगा आपका रिवीजन। फिर सत्रह से बीस मई आपको ज्योग्राफी एंड पॉलिटी, ज्योग्राफी और पॉलिटी का रिवीजन करना है, वो भी नोट्स एंड हाईलाइटेड बुक्स से। नेक्स्ट बीस मई के बाद हम चलते हैं आगे इक्कीस से पच्चीस मई। इक्कीस से पच्चीस मई में आपको फिर से रिवाइज करना है economics and science and technology. जो मैंने बताया था कहाँ से रिवाइज करना है, नोट्स या फिर हाईलाइटेड फ्रॉम बुक्स। फिर छब्बीस से अट्ठाईस मई को आपको रिवाइज करना है environment and art and culture. उनतीस से इकतीस मई को आपको फिर से रिवीजन करना है modern history and ancient history. अब आपका तीन बार रिवीजन हो रहा है, एक बार आपने पर्टिकुलरली पूरा पढ़ लिया और तीन बार आपने रिवाइज किया है, तो आप देख सकते हैं कि कितना हेल्दी स्ट्रैटेजी है ये आप सभी के लिए। फिर एक से पाँच जून आपको फिर से रिवीजन करना है ज्योग्राफी एंड पॉलिटी। जो चार कोर सब्जेक्ट्स हैं उनको तीन बार रिवीजन की स्ट्रैटेजी इसमें दी गई है। जो चार आ, मैं मैंने बताया अभी, modern history, ancient history, geography and polity, तो ये आपको तीन तीन बार रिवीजन और एक बार प्रॉपर स्टडी। तो मुझे नहीं लगता कि इसके इससे ज़्यादा टाइम चाहिए। फिर छः से दस जून तक आपको फिर से environment and science and technology को रिवाइज़ करना है। तो कितनी बार रिवीजन आप देख सकते हैं, बहुत बार रिवीजन हो जा रहा है। और the most important things जो है वो है मॉक टेस्ट, जो आपको करना है पंद्रह मई से पाँच जून के बीच में। तो पंद्रह मई से पाँच जून में के बीच में हम भी आपके लिए एक success manch की तरफ से एक टेस्ट सीरीज़ लेकर आएंगे, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, एक मिनिमल प्राइस में होगी वो। तो आप हमें रिक्वेस्ट भी भेज सकते हैं अगर आपको चाहिए ऐसी मॉक टेस्ट। वैसे हम बनाने का पूरा प्लान कर रहे हैं और वो उसी बेस पर होगा जो अब तक का पेपर पैटर्न आता है। तो ये जब आप मॉक टेस्ट देंगे तो आप एनालाइज कर पाएंगे, आप इंट्रोस्पेक्ट कर पाएंगे, आप अपना आत्मनिरीक्षण कर पाएंगे कि आप कहाँ हैं और आपको कहाँ इम्पोर्टेंस देनी है किस सब्जेक्ट में। तो अभी आप पंद्रह मई से स्टार्ट कर रहे हैं, तो एक पेपर भी आकर आप अगर पंद्रह मई के आसपास कर रहे हैं तो you have one month time. तो आप एक पेपर से भी एनालाइज कर सकते हैं कि कहाँ आपको ज़रूरत है और एफर्ट्स डालने की, तो वो एफर्ट्स डालिए। और हमारी तरफ से आपको ऑल the best. कल से आप कमर कस के तैयारी कीजिए। अगर आप एक सब्जेक्ट एक बार में कंप्लीट कर सकते हैं तो one subject at a time strategy use करिए, और अगर आप दो सब्जेक्ट्स के साथ करना चाहते हैं, this is the best one I think. तो दो सब्जेक्ट्स के साथ करना ज़्यादा बेस्ट है because it's not boring for all of us. तो हम हैं आपके साथ आपकी तैयारी में, आपकी मदद करने के लिए। तो देखते रहिए हमारा चैनल किशो सॉरी success मंच और रहिए हमारे साथ हमेशा। Thank you so much.